जी डॉक्टर साहब, आपने बहुत डिटेल में हमसे शेयर किया कि किस तरीके से थ्योरी ऑफ इमेजिनेशन को मेथडोलॉजी के लेवल पर इम्प्लीमेंट किया एक कोर्स वर्क में, और जिस तरीके से आपने एक पूरा कंटेंट के प्रोसेसेस को, स्टूडेंट्स के प्रोजेक्ट्स को बताया। तो जब स्टूडेंट्स कोई भी इस कोर्स से ग्रेजुएट होता है डॉक्टर साहब, तो उसके पास क्या स्किल्स और क्या स्ट्रेंथ डेवलप हो जाती हैं एक स्टूडेंट के पास, इसके बारे में भी हमसे कुछ आप प्लीज़ ज़रूर शेयर कीजिए।
इसमें सबसे जो आ, जो बातें चंद एक जो बातें उनके अंदर स्किल्स क्या डेवलप होते हैं, तो स्किल्स उनके पास फ्यूचर्स लिटरेसी का एक स्किल डेवलप होता है और उसके जिसके ज़रिए वो समझते हैं कि वो एंटिसिपेशन के लिए कौन से प्रोसेसेस खुद इस्तेमाल करते हैं और आसपास में उनके जो दूसरे क्लास फेलोज़ हैं वो कैसे इस्तेमाल करते हैं और जो फ्यूचरिस्ट हैं उन वो कौन कौन से प्रोसेसेस के बारे में बात करते हैं कि और कौन कौन से जो फ्रेमवर्क्स हैं जो इस्तेमाल किए जा सकते हैं। इसके अलावा इनके पास टीम वर्क का काम शुरू होता है, क्योंकि हमारे पास मल्टीपल असाइनमेंट्स ग्रुप में करने के लिए होते हैं, तो वहाँ पर वो ग्रुप के ज़रिए एक दूसरे के साथ काम कैसे करना है, किस तरह से हमें एक स्पिरिट तैयार को लेके चलना है, कैसे हम कोलैबोरेशन और कोऑपरेशन इंस्टेड ऑफ कंपटीशन को जगह दे सकते हैं, तो एक पार्टिसिपेटरी अप्रोच आती है। फिर इनको एम्पावरमेंट होती है कि हमारे पास कौन कौन सी कैपेसिटीज़ मौजूद हैं और हमारे कौन कौन सी हमारी इंडिविजुअल स्ट्रेंथ्स और वीकनेसेस हैं, आ, इसके बारे में पता चलता है। आ, इनको एक अंदाज़ा होता है कि हमारे पास क्या कौन कौन सी स्किल सेट्स को हमें मज़ीद इन्हेंस करना चाहिए अपने प्रिफर्ड फ्यूचर तक पहुंचने के लिए। आ, हम किस तरह से अपने फ्यूचर में अगर चाह रहे हैं कि हम पोल्यूशन से, एयर पोल्यूशन से बचें, तो बजाय अगर हम जो काम करने जा रहे हैं दस साल बाद, अगर वो कराची में पोल्यूशन ज़्यादा है, इसकी एयर पोल्यूशन ज़्यादा है, तो क्या हम खैरपुर में मूव हो जाएं, तो क्या हमारी नौकरी कैसे चलेगी? अगर हम रिमोटली काम कर पाएंगे और हम ऐसा काम करते हैं जो रिमोटली हो सकता है, तो शायद ये एक पॉसिबिलिटी है। तो इनके पास फ्यूचर को अपनी मर्ज़ी से कौन सा फ्यूचर हम इस्तेमाल कर सकते हैं और दूसरों के बताए हुए फ्यूचर्स क्या हैं, तो इन दोनों का डिस्टिंक्शन पता चलता है। तो इनके ऊपर जो इम्पैक्ट है वो मल्टीपल स्किल्स, इमेजिनेशन को इस्तेमाल कैसे करें सोच समझ के, अवेयरनेस के साथ, हम इमोशन को कैसे इस्तेमाल करें, इंट्रोस्पेक्शन को कैसे इस्तेमाल करें अपने इमोशंस को समझने के लिए, माइंडफुल होने के लिए, हम एम्पैथी को कैसे इस्तेमाल करें दूसरों के साथ कनेक्ट होने के लिए, दूसरे इंसानों के साथ, दूसरे जानदारों के साथ, दूसरी बेजान चीज़ों के साथ, दरियाओं समंदरों के साथ कनेक्ट होने के लिए एम्पैथी कैसे काम करती है, इन्हें लॉजिकल फ़िल्टर कैसे हम इस्तेमाल करें, और हम मेडिटेशन को कैसे इस्तेमाल करें, अपनी लाइफ में कैसे यूज़ करें। तो ये तमाम चीज़ें इनके एक्सपीरियंसेस का हिस्सा होती हैं और इसके एंड में इनके पास जो लर्निंग आउटकम हमारे पास जो आम तौर पर हमने देखे हैं वो ये कि इनको ये पता चल जाता है कि फ्यूचर्स लिटरेसी एक स्किल है, एंटिसिपेशन हम करते हैं, फ्यूचर को जो फ्यूचर को हम IMAGINE कर रहे होते हैं उसका इम्पैक्ट हमारे प्रेजेंट पे, हमारे एक्शन में आता है, इसलिए हम कौन सा फ्यूचर यूज़ करें वो बहुत अहम है। तो ये इसकी लिटरेसी का पार्ट है कि futures literacy about using the future, what future do I choose to use in this present. तो ये इस बात का इनको पता चलता है।